जय छठी मैया। फ्रेंड्स, आप सबको छठ पूजा की बहुत बहुत बधाई। और फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे Aalu gobhi ki sabji जो बिना लहसुन प्याज का बनेगा, क्योंकि नहाए खाए के दिन से ही लहसुन प्याज बंद हो जाता है और सब्जी को बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे। तो चलिए देख,
जो भी सब्जी बनती है इस तरह से तो बिना लहसुन प्याज का बनाते हैं और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप कलर देख सकते हैं कि सब्जी कितनी टेस्टी बनी है। और आज की जो सब्जी बना रही हूँ मैं, वो अपने ससुर जी के पसंद का बना रही हूँ, उनको जिस फ्लेवर में पसंद है वो वाली। तो पैन ले लेंगे, तेल डाल देंगे और गोभी को अच्छी तरह से धो के आप गर्म पानी में नमक डाल के डाल के धो धो लीजिए और गोभी को हल्का सा सुखा लीजिए। पानी वाला गोभी अगर डालेंगे तो वो बहुत ज़्यादा तेल आपका जो है फैलेगा, तो इसलिए आप गोभी को ड्राई कर लीजिए। उसके बाद उसको भून लीजिए अच्छी तरह से हल्का ब्राउन होने तक। उसके बाद फिर से कढ़ाई में तेल डालिए, जीरा, हींग और कुछ जैसे तेज पत्ता हो गए, खड़े गरम मसाले हो गए, लौंग, इलायची, दालचीनी, ये सब एक दो एक दो करके डाल दीजिए। ज़्यादा तो इस्तेमाल मैं नहीं करती हूँ मसालों का, थोड़ा थोड़ा करके डाल दीजिए और साथ में डाल दीजिए तेज पत्ता, लाल मिर्च। इधर धनिया को साबुत पीस लिया है, तो साबुत धनिया को मैं पीस के बनाती हूँ, हमेशा ही मसाले मैं घर में पीसती हूँ, तो धनिया ख़त्म हो गया था तो मैंने पीस लिए हैं। तो मसाले में ले लिया है दो चम्मच धनिया, हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर और काली मिर्च का पाउडर। सबको पानी डाल के हल्का सा भीगा गीला गीला कर लेंगे ताकि मसाले जो है अंदर में आपस में अच्छी तरह से फूल जाए और अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। फिर सब चीज़ों को डाल के तेल हमारा गर्म हो जाएगा। फिर इन मसालों को जो हमने पानी में घोल के रखे हैं उनको हम डाल देंगे इसमें धीरे धीरे करके इसको डालेंगे, एक बार में नहीं गिराना है, धीरे धीरे करके डालना है आराम से। और उसके बाद हल्का सा गैस को तो हम स्लो ही रखेंगे इस टाइम में, मसाला को भून लेंगे अच्छी तरह से। और ये सब्जी फ्रेंड्स जो आप प्याज लहसुन डाल के बनाते हो उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और फिर आलू उबाल लिया है और ये जो गोभी के डंडल होते हैं, स्टेम होते हैं, उनको भी नहीं फेंकते हैं, उसको भी रख लेते हैं। तो इसको हम आलू के साथ ही डाल देंगे। तो इसको छोटे टुकड़ों में काट सकते हैं, सेब आप कैसे भी काट लीजिए, बस इसको डाल दीजिए। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और ये बहुत फ़ायदेमंद भी होता है, तो इसको नहीं फेंकना चाहिए, इसको सब्जी में डाल ही लेना चाहिए। और बिहार में तो मम्मी को हमेशा से ही देखा है इसको इस्तेमाल करते हुए। और आलू उबला हुआ है, इसको इस तरह से हाथों से दबा के तोड़ लेना है। तो जितने भी आलू इस्तेमाल कर रहे हैं आप उसको तोड़ के ही डालना है, आपको काट के आलू नहीं डालना है। और फिर उसके बाद मसाला हमारा पक चुका है। मसाला को ज़्यादा नहीं पकाना है, बहुत ज़्यादा पकाने से आपको मसाले का जो फ्लेवर है वो ख़राब हो जाता है। तो गैस को स्लो करके बहुत कम पकाना है। उसके बाद आलू डालना है, रैप करना है मसालों में, फिर गोभी भी डाल देना है और सबको अच्छी तरह से चला लेना है। आधा मिनट तक चलाएंगे, उसके बाद इसमें हम ग्रेवी लगा लेंगे। अगर आपको सूखी सब्जी पसंद हो तो आप सूखी भी खा सकते हैं, इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको पका लें कुक होने तक। और बिहार में तो ग्रेवी वाली सब्जी बनती है, तो इसमें हम ग्रेवी लगाएंगे। तो पहले मैं अच्छी तरह से आलू और गोभी को भून लूँगी मसालों के साथ।
तो सब्जी मेरा भुन गया है तो तीन से चार बार ही चलाने हैं आपको आलू मसालों सब, बस कोटिंग अच्छी तरह से हो जानी चाहिए। तो इसको बहुत भुनना नहीं है, बस कोटिंग कर लेनी है, अच्छे से चला लेना है ताकि मसाले और गोभी सब आपस में मिक्स हो जाए। अब मैंने टमाटर ले लिया है। अब ये टमाटर जो है, ये यही चीज़ें मैंने आपको बताई, ये है मेरे ससुर जी के स्टाइल का। तो गोभी हमारा पक गया है, आलू भी हमारा पक गया है। अब जब सब्जी हमारा बस बंद करने वाली हूँ मैं गैस को, उस टाइम में हमें उसमें गोभी काट के डालना है और थोड़ा सा पानी डालना है। आलू उबला हुआ है, गोभी भी हमारा आधा कुक है, तो बस टमाटर डालना है और ढकना है। एक मिनट से ज़्यादा के लिए नहीं ढकना है, बस एक मिनट ढकेंगे और हम अब हमें चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है, हमारी सब्जी पक के रेडी है। अब इसमें हम डाल देंगे धनिया। तो आपने देखा जब मैंने ढक्कन को हटाए थे थोड़ा सा ग्रेवी था, लेकिन जितने टाइम में मैंने धनिया काटे एक मिनट लगा, उतने में ही हमारा जो सब्जी है वो ठीक हो गया। क्योंकि उबला हुआ आलू है तो रस जो है वो अपने आप गाढ़ा हो जाता है, उसके लिए आलू मैश करने की या कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती है, तो वो सब करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है और आपकी एकदम टेस्टी वाली सब्जी बन जाएगी। और आप चाहे तो टमाटर पहले भी डाल सकते हैं, पर मेरे ससुर जी को ये वाला टमाटर बहुत पसंद आता है जो लास्ट में डालते हैं, थोड़े से खड़े खड़े से टमाटर।
अगर रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को क्या करना है?